तो यहाँ पर हमारे में आ रहा है, नोटिस करो, साढ़े छः सौ, साढ़े छः सौ और साढ़े छः सौ। तो आ, मैं आपको बताना चाहूँगा क्योंकि मेरे चैनल में आपको नॉलेज मिलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैं आपको सिर्फ ये दिखा दूँ अपडेट तो फिर हम में और बाकियों में क्या अंतर होगा, इसलिए मैं आपको ये बता रहा हूँ कि आप ये ना सोचें कि जो इसका जीआर है वही आपको मिलने वाला है।
देख पा रहे होंगे। आपको इसका
तो मैं इस आईसी को निकालूंगा और इस आईसी को निकालकर हम इसका जीआर एक बार बोर्नियो के जीआर से चेक करेंगे और टैली करेंगे कि वाकई में ये सही दे रहा है या ऐसे बेवकूफ़ बना रहा है। Devratn Agrawal, आप देख रहे हैं Asia Telecom. बहुत दिनों बाद आपके लिए एक वीडियो लेकर आया हूँ और ये वीडियो ना कसम से आ, मुझे लाना ही था क्योंकि बहुत पहले हमें अपडेट मिल गए थे कि एक मार्च को ना आपको बहुत बड़ा अपडेट मिलने वाला है बोर्नियो के थ्रू। और ये जो अपडेट है ये फ्रेशर्स के लिए नहीं है, ये एक्सपर्ट के लिए है क्योंकि आईसीओ के जीआर सीट आ चुकी है और उसके साथ डाटा सीट भी। अभी मार्केट में आईसीओ की जीआर सीट भी आ रही है, बट अभी डाटा सीट भी अगर मिल जाए तो क्या बात है। तो बोर्नियो ने एक नया फीचर निकाला है, तो आइए उस फीचर्स को देख लेते हैं। अभी आपने बोर्नियो के 4.29 के पैच सेटअप को डाउनलोड तो कर लिया होगा, जिसमें आपने देखा होगा। और अभी मैं आपको बता दूं, अभी थोड़ा मेंटेनेंस की वजह से ये वीडियो मैं बना रहा हूं, तो अभी तो मेंटेनेंस की वजह से थोड़ा सा दिक्कत आ रही है, इसलिए मैं बहुत सारे डायग्राम खोल नहीं पाऊंगा, पर मैं कुछ डायग्राम खोल के आपको जरूर दिखाऊंगा। और दोस्तों ये वीडियो देखिएगा क्योंकि ये वीडियो में ना मैं सिर्फ आपको डायग्राम नहीं दिखाऊंगा, एक प्रैक्टिकल अपन करेंगे। एक यहाँ पर एक फ़ोन में और ये एक आईसी है, इस आईसी को निकालेंगे और देखेंगे कि वाकई में क्या इनकी डाटा शीट काम की है या नहीं है। तो एक प्रैक्टिकल रिव्यू हम देंगे और बिल्कुल जेन्युइन। तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए देखिए Devratn Agrawal के और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और फेसबुक जाके लाइव देखो यार, क्या बात क्या कर रहे हो। तो आप देखो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा IC diode वैल्यू और जो थर्मिस्टर के ऊपर इन्होंने लाया हुआ है। आप देखिए चार्जर IC, audio IC, audio में देखिए डब्ल्यू सी डी, ये ये जरा ये सारी जो है ना मेन कंट्रोलर हैं, ए डब्ल्यू ये आपकी स्पीकर एम्पलीफायर आईसी है, T F A speaker amplifier IC, तो ये डब्ल्यू सी डी और ये सबसे रनिंग आईसी हैं। अगर मैं बात करूँ तो इनका अगर डाटा शीट अगर हमें मिलता है एक जी आर वैल्यू के साथ तो क्या क्या गलत है। अगर चार्जर आईसी की बात करेंगे तो एस एम बी आपकी फास्ट चार्जिंग आईसी, आपका बी क्यू मिल गया, पी एम आई मिल गया, पी नाइन और ये एफ सेवन, ये जितने भी जो चार्जिंग आईसी हैं इसके भी आपको डाटा शीट देखने को मिल रही है। और आप यहाँ पे बात करेंगे तो ये आपके सीपीयू की है, जिसमें आप मीडियाटेक का देख सकते हैं, एनवीडिया दे गया है, एस एम डी दिया है, जो हमारे को रिक्वायरमेंट है वो तो इसमें है। डिस्प्ले में डिस्प्ले आईसी आप एसएम देख सकते हैं। ईएमएमसी की बात करेंगे तो आपको ईएमएमसी में तीन ईएमएमसी आईसी देखने को मिलेगी। सो हम इसको खोल के देखेंगे कि यहाँ पे आप, हालांकि पहले मैं वीजीए टू टू वन है। अभी दोस्तों मैं ज़्यादा खोल नहीं पाया हूँ क्योंकि यहाँ पे सर्वर का इशू थोड़ा ज़्यादा है। एलसीडी में देखो एलसीडी लाइट आईसी है, वो जो छः लाख का सर्किट होता है ना, तो बेसिकली एनएफसी आईसी दिया है जो कि हमारे कितनी रिकॉर्डिंग है। पावर एम्पलीफायर आईसी, मतलब आपको पीएफओ के आईसी, स्काई, वीसी, तो सारे आईसीओ के यहाँ पर आपको दिया हुआ है। Power IC देखिए P M seven, P M eight, अच्छी एक अपडेट मिला है। रैम आईसीओ का अपडेट मिला है, ये भी काफ़ी अच्छा है। और साथ में आरएफ मतलब आपका डब्ल्यू टी आर, मीडियाटेक का एच डी आर, ये सारी चीज़ें, साथ में वाईफाई आईसी का आपको अपडेट दिया गया है। तो ये एक बहुत बड़ा अपडेट है बोर्नियो की तरफ से। मैं वीडियो लंबा नहीं करूंगा। तो एक बार मैं यहाँ पर ना P M I six three two open किया है, तो ये जो अपडेट है कमाल का है। आप नोटिस करो यहाँ पर ना आपको डायोड वैल्यू तो दी हुई है, साथ में ना आपको यहाँ पर उसकी डाटा शीट भी दी हुई है। जैसे कि मैंने कहा ये एक वीडियो जो है ना फ्रेशर के लिए नहीं है, क्योंकि फ्रेशर इसको कभी नहीं समझ पाएगा जब तक कि वो एक सही इंस्टीट्यूट या सही कोचिंग या सही गुरु को ना पाले, क्योंकि वो जब बताएगा कि ये लाइन क्या काम करती है तब तक तो कि यूट्यूब से तो नहीं सीखने वाला यार, यूट्यूब से तो अपना टाइम वेस्ट कर रहा है। अगर मैं बात करूँ यहाँ पर देखिए ये जो डाटा शीट है, अभी ये जो मल्टीमीटर है, ये मल्टीमीटर उनका ये वाला जो मल्टीमीटर है यहाँ से दिया हुआ है, ये एक सैनवा का C D A double zero A है। बट आइए आपकी मैं परेशानी दूर करूंगा कि आपका एक्चुअल क्या आना चाहिए। तो मैं जो मल्टीमीटर दोस्तों यूज़, यूज़ कर रहा हूं, मैं तो यूनी, यूनिटी का मल्टीमीटर यूज़ कर रहा हूं, बट फिर भी आ, एक हम इसकी वैल्यू चेक करेंगे, क्या बी बैट पर 408 वैल्यू आता है या इसके ऊपर नीचे या क्या वैल्यू है। सो, हम इसकी डाटा शीट को प्रैक्टिकल व्यू में देख रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना अच्छा डाटा शीट दिया है। और यहाँ पे देखिए V D I S P M out, तो आ, हो सकता है मे बी आगे जाके इसको कलर, कलर भी लाएं जिसमें ये ग्राफिक्स के अलग दिखा, ग्राफिक्स आईसी भी है और उसके साथ ये एक चार्जिंग आईसी भी है, डीसी टू डीसी भी है। तो यहाँ से इसका ग्राफिक्स निकल रहा है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे चार्जिंग की स्विचिंग हो रही है। तो है तो एक कमाल की चीज़। सो आओ इसका एक प्रैक्टिकल करते हैं और देखते हैं कि वाकई में क्या सिक्स थ्री टू अपनी आईसी के जीआर के साथ खड़ी उतरती है। और ये वीडियो में बने रहना। चलिए आइए प्रैक्टिकल करते हैं। सो, सो हाय गाइस, आइए एक प्रैक्टिकल करके देखते हैं हम अपनी डाटा शीट के साथ। देखिए हमने यहाँ पर सिक्स थ्री टू की डाटा शीट ओपन करके रखी हुई है और हमारे पास एक फ़ोन है, हम इसका आईसी निकालेंगे। तो आपको मैं यहाँ से दिखाना चाहूँगा, देखिए देखिए ये जो मेरे पास फ़ोन है यहाँ पर ये आईसी लगी हुई है और ये आईसी है P M I six three two, आप जैसे कि देख पा रहे होंगे। तो मैं इस आईसी को निकालूंगा और इस आईसी को निकालकर हम इसका जीआर एक बार बोर्नियो के जीआर से चेक करेंगे और टैली करेंगे कि वाकई में ये सही दे रहा है या ऐसे बेवकूफ़ बना रहा है।
तो दोस्तों हमने अपनी Power IC निकाल दी और क्लीन कर दिया। आइए अब जीआर चेक करेंगे। तो देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं, यहाँ पर नोज कट पॉइंट के लिए आपको एरो दिया हुआ है और यहाँ पर ये यूएसबी की तीन लाइनें हैं और उसके बाद मिडी की लाइनें हैं, फिर स्विचिंग है। तो इस तरह से ये डाटा शीट भी दिया है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। तो हम यहाँ पर यूएसबी की एक सप्लाई देखते हैं, साढ़े चार सौ, साढ़े चार सौ, ये तीन पे लाइन आ रही है। हम देखते हैं कि वाकई में हमारे इसमें ये लाइन आ रही है कि नहीं आ रही है। तो नोटिस कीजिएगा, मल्टीमीटर मैंने आपके साथ शेयर की है स्क्रीन, देखिए। तो ये जो तीन लाइन है ये यूएसबी की लाइन है। तो यहाँ पर हमारे में आ रहा है, नोटिस करो, साढ़े छः सौ, साढ़े छः सौ और साढ़े छः सौ। तो आ, मैं आपको बताना चाहूँगा क्योंकि मेरे चैनल में आपको नॉलेज मिलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैं आपको सिर्फ ये दिखा दूँ अपडेट तो फिर हम में और बाकियों में क्या अंतर होगा, इसलिए मैं आपको ये बता रहा हूँ कि आप ये ना सोचें कि जो इसका जीआर है वही आपको मिलने वाला है। आपको इसका जीआर नहीं मिलेगा, आपको वो, वो जीआर मिलेगा जो आपके मल्टीमीटर आपको शो करेगा। आपको अपना ही अनुमान लगाना है। दोस्तों हमें डाटा शीट में जीआर मिल जाता, हम बहुत खुश हो जाते हैं, अरे वाह जीआर जीआर मिल गया। पर एक्चुअल में क्या हमें वही जीआर मिलेगा? बिल्कुल नहीं। तो आ, बस इतना है, ये हम फ़ायदा उठा सकते हैं कि हाँ यहाँ जीआर आएगा कि नहीं आएगा, एटलीस्ट इतना। तो आप देखो यहाँ पे साढ़े चार सौ आ रहा है, चार सौ चौहत्तर, जबकि मेरे में छः सौ साठ समथिंग आ रहा है। आइए देखें इसका सिस्टम ओके का जीआर कितना है। तो यहाँ पर चार सौ छप्पन है, तो हम अपना चेक करेंगे तो पाँच सौ सतहत्तर, तो ज़्यादा अंतर नहीं है, बट चार सौ छप्पन और पाँच सौ सतहत्तर में फिर भी सौ ओम्स का अंतर है। तो आप नोटिस करो कि ये आपको देखने को मिलेगा। तो मेरे चैनल में मुझे यही चीज़ समझानी थी दोस्तों कि आपको बोर्नियो ने आपको बोर्नियो ने अपडेट तो दे दिए हैं और काफ़ी अच्छे अपडेट दिए हैं। आपको जो ये जिस हिसाब की डाटा शीट दी है, आप इसका फ़ायदा उठाएँ और अब बोर्नियो से भी पढ़ें। बट अगर आपको बोर्नियो से ही पढ़ना है तो मुझे नहीं लगता आप प्रोफेशनल काम अपना पूरा कर पाएंगे। दोस्तों बोर्नियो एक साथी और एक आपको कोऑर्डिनेट जैसा आपको हेल्प कर सकता है कि आपको मदद करेगा, पर बोर्नियो आपको सिखाएगा कभी नहीं, क्योंकि बहुत सी चीज़ों का नॉलेज ही नहीं है आपको। आप इन डाटा शीट का करेंगे क्या जब आपको पता ही नहीं है कि एमआईडी का, एमआईडी को एक्चुअल में बोलते क्या है, आपको पता ही नहीं है कि एमआईडी पर एक्चुअल में आना क्या है, ये जीआर आता कहाँ से है। तो ये सारी चीज़ें पता करना आज की डेट में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके लिए Asia Telecom जरूर ज्वाइन करें और Asia Telecom के फेसबुक चैनल पर जाके सब्सक्राइब फॉलोअर करें, फॉलो करें, क्योंकि वहाँ पे हमारे देश के लाखों लोग हमसे जुड़े हैं और आ, हमें डेली की लाइव क्लासेस देखें दोस्तों। और इस वीडियो के लिए thank you very much, आपने ये पूरा वीडियो देखा और सब्सक्राइब करके जरूर जाएं, क्योंकि नेक्स्ट इससे भी धमाकेदार वीडियो होने वाला है। Thank you very much.